दोस्तों, आज हम ऐसे कोई ड्रामास को कवर करने वाले हैं जिन्होंने अपनी शो लाइन से सभी के ड्रामास फैंस को हैरान कर दिया है और उन्हें कुछ ज़बरदस्त दिखाया है। ये most popular Korean dramas का सेकंड पार्ट है। इसकी पिछली वीडियो यानी कि इसके फ़र्स्ट पार्ट में मैंने आपसे पूछा था कि अगर आपको इसका पार्ट टू चाहिए तो comment सेक्शन पर पार्ट टू comment करके हमें ज़रूर बताएँ, जिसके बाद आपने उस वीडियो के comment सेक्शन को पार्ट टू comment करके पूरी तरह से भर दिया था। इसीलिए हमने भी जल्द से जल्द इस लिस्ट को सभी हैरत अंगेज के ड्रामास से भर दिया है, जहाँ इन सभी के ड्रामास को आई पर एट से ऊपर की ज़बरदस्त रेटिंग भी दी गई है। तो ऐसे popular Korean Dramas को मिस ना करने के लिए इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। So let's begin. A business proposal इससे 2022 में रिलीज़ किया गया था, उसे आईएमडीबी पर 8.1 आउट ऑफ़ 10 रेटिंग मिली है। netflix पर अवेलेबल ये Korean drama one of the best romance Korean dramas में से एक है, जहाँ आपको कहानी देखने को मिलती है कांग ताई की, जो कि एक बड़ी बिज़नेस कंपनी का सीईओ होता है और उसे काम करना काफ़ी पसंद होता है। इसीलिए उसके पास किसी भी डेट में जाने का वक्त नहीं होता है। पर फिर एक दिन अपने ग्रैंडफादर की कंडीशन की वजह से कांग ताई को डेट पर जाना पड़ जाता है और उस डेट पर वो जिन यंग से मिलने वाला होता है, जो चाइबल कंपनी की वारिस होती है। पर जिन यंग अपनी डेट को तोड़वाना चाहती है, इसीलिए वो अपनी जगह अपनी फ्रेंड शिनारी को भेज देती है, जो मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करती है, जहाँ शिनारी का काम होता है उल्टी सीधी हरकत करके इस डेट को किसी भी तरह तोड़वाने का। पर कांग ताई शिनारी से मिलते ही उसे हाँ बोल देता है, जिसके बाद ना चाहते हुए भी शिनारी को कांग ताई को डेट करना पड़ जाता है और इसी चीज़ की वजह से उसे आगे कई मुश्किलों का सामना करना पड़ता है और हमें कुछ ट्विस्ट और टर्न से भरी एक खूबसूरत लव स्टोरी देखने को मिलती है। इस ड्रामा में टोटल ट्वेल्व एपिसोड है, जिनकी लेंथ सिक्सटी मिनट की होने वाली है, जिन्हें आप हमारे telegram channel से आराम से डाउनलोड कर सकते हैं। जो हमारा अगला Korean drama आता है, उसका नाम है डेजर्ट परस्यूड यानी कि डीपी। इससे 2021 में रिलीज़ किया गया था, उसे आईएमडीबी पर 8.6 आउट ऑफ़ 10 रेटिंग मिली है। इस ड्रामा में आपको साउथ कोरिया के एक ऐसे कानून के बारे में पता चलने वाला है, जिसकी वजह से 18 से 28 साल की उम्र वाले सभी फिजिकली फिट मैन को मिलिट्री में कम से कम 18 महीनों तक अपने देश की सुरक्षा करनी पड़ती है। इसी बीच इस ड्रामा की कहानी अराउंड घूमती है जुन हो के, जो कि बाकी कोरियंस की तरह अपनी मिलिट्री सर्विस को पूरा करने आया होता है, पर उसकी ज्वाइनिंग के कुछ ही दिनों बाद वो मिलिट्री डिफेक्टर अरेस्ट टीम में सिलेक्ट हो जाता है, जो उन लोगों को पकड़ती है जो मिलिट्री में ज्वाइन होने के बाद अपनी ड्यूटी छोड़कर भागने की कोशिश करते हैं। इसी दौरान हमें साउथ कोरियन मिलिट्री कैडेट की डार्क सच्चाई भी दिखाई जाती है, जो आप सभी को हैरान कर देगी। और जुन हो को इस मिलिट्री डिफेक्टर टीम की वजह से किन किन मुसीबतों का सामना करना पड़ता है, ये सभी आपको इस ड्रामा में एक्शन थ्रिल के साथ दिखाया गया है। इस ड्रामा में टोटल सिक्स एपिसोड है, जिनकी लेंथ 45 से 55 मिनट की होने वाली है, जिन्हें आप netflix में आराम से एंजॉय कर सकते हैं। जो हमारा अगला Korean drama आता है, उसका नाम है रेन और शाइन। इससे 2017 में रिलीज़ किया गया था, उसे आईएमडीबी पर 8.2 आउट ऑफ़ 10 रेटिंग मिली है। इस ड्रामा की कहानी शुरू होती है एक बहुत बड़े ट्रेजिक एक्सीडेंट की वजह से, जिसमें कई लोग मारे जाते हैं और कुछ लोग उस भयानक एक्सीडेंट से बच जाते हैं। और उन्हीं बचे हुए लोगों में से ही हमारे इस ड्रामा के मेन लीड कांगडू और फीमेल लीड मूनसू होती हैं, जिन्होंने उस एक्सीडेंट की वजह से अपने परिवार के कुछ सदस्यों को खो दिया था और उसके कई सालों बाद उन दोनों की किस्मत उन्हें फिर से मिलाती है उसी जगह में जहां कई सालों पहले वही खौफनाक एक्सीडेंट हुआ था। कांगडू एक कंस्ट्रक्शन वर्कर होता है और मुनसू एक आर्कियोलॉजिस्ट होती है और उनकी पूरी टीम मिलकर उसी जगह पर एक बहुत बड़ी बिल्डिंग बनाने वाले होते हैं। पर उस दौरान इन दोनों को किन किन मुश्किलों का सामना करना पड़ता है और उन दोनों की लव स्टोरी इसी बीच कैसे शुरू होती है और कैसे वो दोनों अपने पास्ट को ओवरकम करके अपनी स्टोरी से इंप्रेस हमें कैसे करते हैं, ये सभी एक साइकोलॉजिकल ड्रामा के साथ हमें स्क्रीन पर प्रेजेंट किया गया है। इस ड्रामा में टोटल सिक्सटीन एपिसोड है, जिनकी लेंथ सेवेंटी टू मिनट की होने वाली है, जिन्हें आप डिज्नी प्लस हॉटस्टार और हमारे telegram channel पर आराम से एंजॉय कर सकते हैं। जो हमारा अगला korean drama आता है उसका नाम है किंगडम। इससे 2019 में इसकी गया था उसे IMDb पर 8.4 आउट ऑफ 10 रेटिंग मिली है। ये one of the best zombie Korean dramas में से एक है, जहां पर आप कहानी देखने वाले हैं जोशन पीरियड के टाइम की, जहां जोशन के राजा अनोखी बीमारी की वजह से मारे जाते हैं और उनकी डेथ कैसे हुई ये राज्य में किसी को भी बताया नहीं जाता है, यहाँ तक कि क्राउन प्रिंस ली चांग को भी नहीं। जिसके बाद क्राउन प्रिंस अपने फादर की डेथ की असल वजह जानने के लिए जब राज्य वैद्य से मिलने जाते हैं तब वो ऐसी जगह पर पहुंच जाते हैं जहां किसी महामारी की वजह से काफी सारे लोग मारे जाते हैं और रात होने पर वही लोग ज़ॉम्बी से बदलकर बाकी लोगों में हमला करके उन्हें भी अपनी तरह बना देते हैं। जिसके बाद क्राउन प्रिंस अपने राज्य को इस महामारी से कैसे बचाते हैं और उस दौरान उन्हें और भी कई चुनौतियों का सामना करना पड़ता है, जिसकी वजह से ये ड्रामा आपको शुरू से लेकर लास्ट तक अपनी स्टोरी के साथ बांधे रखता है। इस ड्रामा के अभी तक दो सीजन आए हैं जिनके अंदर आपको टोटल ट्वेल्व एपिसोड देखने को मिलने वाले हैं, जिनकी लेंथ थर्टी सिक्स से फिफ्टी सिक्स मिनट की होने वाली है, जिन्हें आप netflix में आराम से एंजॉय कर सकते हैं। जो हमारा अगला korean drama आता है उसका नाम है मूव टू हेवन। इससे 2021 में इसकी गया था उसे IMDb पर 8.6 आउट ऑफ 10 रेटिंग मिली है। इस ड्रामा की कहानी एक कहानी नहीं बल्कि एक इमोशन है, जहां आप देखने वाले हैं हाँ गुरु को, जो कि 20 साल का एक स्पेशल बच्चा होता है जिसे एस्पर्गर सिंड्रोम नाम की बीमारी होती है, पर गुरु को छोटी से छोटी चीजें नोटिस करने का एक एक्सेप्शनल टैलेंट होता है, जिसकी वजह से वो अपने फादर की मूव टू हेवन की जॉब में भी मदद करता है। उस जॉब में उनका काम होता है गुजरे लोगों के घर को साफ करना और उनके घर वालों को उनके आखिरी इंपॉर्टेंट चीज लौटाना। पर एक दिन हाँ गुरु के फादर की डेथ हो जाती है, जिसके बाद हाँ गुरु की जिम्मेदारी उसके अंकल चो सांग को मिलती है, जो अभी अभी जेल से छूटकर आया होता है और अंडरग्राउंड मार्शल आर्ट फाइटर भी रह चुका होता है। ऐसे में हाँ गुरु और चाय सांग मिलकर मूव टू हेवन में काम करते हैं और अपने काम के दौरान वो कई अमेजिंग स्टोरीज का हिस्सा बनते हैं जो काफी ज्यादा इमोशनल और दिल को छू लेने वाली होती है, जिसे आप ड्रामा में भी महसूस कर पाते हैं। इस ड्रामा में टोटल टेन एपिसोड है जिनकी लेंथ फोर्टी फाइव से सिक्सटी मिनट की होने वाली है, जिन्हें आप netflix में आराम से एंजॉय कर सकते हैं। जो हमारा अगला korean drama आता है उसका नाम है स्नो ड्रॉप। इससे 2021 में इसकी गया था उसे IMDb पर 8.2 आउट ऑफ 10 रेटिंग मिली है। इस ड्रामा में फीमेल लीड में काम किया है साउथ कोरिया के मशहूर K pop girls group Black Pink की मेंबर जीसू ने और काफी कमाल की एक्टिंग जीसू ने इस ड्रामा में करी है। इस ड्रामा की कहानी सेट है 1997 में, जहां एक दिन ह्यूमन यूनिवर्सिटी के अंदर एक घायल इंसान सुहू पुलिस से बचकर आ जाता है और आते ही उसे योंगरू पहचान जाती है, क्योंकि वो उसे कुछ दिनों पहले एक ब्लाइंड डेट में मिली थी और ब्लाइंड डेट में सुहो से मिलते ही यंगरू को सुहो से प्यार हो जाता है, जिसके बाद सुहो की ऐसी हालत देखकर वो उसकी मदद करने की कोशिश करती है। पर जब यंगरू को पता चलता है कि सुहो एक स्पाई है और वो यहाँ अपने साथी को बचाने आया है, पर तब भी यंगरू सुहो का साथ ही देती है, जिसकी वजह से उन दोनों के साथ आगे बहुत कुछ अनएक्सपेक्टेड होने वाला है, क्योंकि उनकी लाइफ में पॉलिटिकल लीडर्स भी काफी बड़ा रोल प्ले करने वाले हैं। इस ड्रामा में टोटल सिक्सटीन एपिसोड है जिनकी लेंथ नाइन्टी मिनट की होने वाली है, जिन्हें आप डिज्नी प्लस हॉटस्टार में आराम से एंजॉय कर सकते हैं। जो हमारा अगला korean drama आता है उसका नाम है पिनोकियो। इससे 2014 में इसकी गया था उसे IMDb पर 8.1 आउट ऑफ 10 रेटिंग मिली है। क्या कभी आपने ऐसी बीमारी के बारे में सुना है जिसकी वजह से अगर कोई इंसान झूठ बोले तो उसे हिचकी आ जाती है? ऐसी बीमारी को कहते हैं पिनोकियो सिंड्रोम। यही पिनोकियो सिंड्रोम हमारे फीमेल लीड कैरेक्टर चोइना को होता है, जो चोई डाल्पो को काफी पसंद करती है। चोई डाल्पो के साथ बचपन में काफी खौफनाक हादसा हुआ था, जिसकी वजह से उसे अपना घर छोड़कर भागना पड़ गया था और चोइना की फैमिली के साथ एक मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से वो बचपन से रह रहा है। वो मिसअंडरस्टैंडिंग क्या है वो आपको इस ड्रामा को देखकर पता चलेगा। चोइना डिसाइड करती है कि वो अपनी मॉम की तरह एक न्यूज रिपोर्टर बनेगी, पर उसके पिनोकियो सिंड्रोम की वजह से उसे काफी जगह से रिजेक्ट कर दिया जाता है। पर चोई डाल्पो के एक सडन डिसीजन की वजह से चोइना को जॉब मिल जाती है और चोई डाल्पो भी रिपोर्टर बन जाता है। पर उसके बाद से इस ड्रामा में उनकी जिंदगी में कई सारे ऐसे ट्विस्ट आते हैं जो उनके पास्ट को एक दूसरे से कनेक्ट कर देते हैं और हमें मिस्ट्री थ्रिल से भरी स्टोरी के साथ दिल में जगह बना लेने वाली लव स्टोरी भी देखने को मिलती है। इस ड्रामा में टोटल ट्वेंटी एपिसोड है, जिनकी लेंथ सिक्सटी मिनट की होने वाली है, जिन्हें आप mx player में आराम से एंजॉय कर सकते हैं। जो हमारा अगला korean drama आता है, उसका नाम है क्रैश लैंडिंग ऑन यू. इससे टू थाउज़ेंड नाइनटीन में इसकी गया था, उसे आई पर eight point eight out of ten rating मिली है। आप में से लगभग सभी को पता होगा कि नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया के आपस के हालात कितने ज़्यादा खराब है और ऐसे में उन दोनों देशों के कपल ने तो ये साबित कर दिया कि प्यार किसी भी बॉर्डर का हकदार नहीं होता है। इस ड्रामा में कहानी दिखाई जाती है साउथ कोरिया की बिज़नेस वुमन यून सेरी की, जो एक दिन पैराग्लाइडिंग के दौरान गलती से साउथ कोरिया से नॉर्थ कोरिया के बॉर्डर के अंदर लैंड कर जाती है, जहां उसकी मुलाकात North Korean army officer Jong Hyuk से हो जाती है, जो चाहता तो जोंग सेरी को अरेस्ट करवा सकता था या अपनी आर्मी के हवाले कर सकता था, पर वो ऐसा कुछ भी नहीं करता है, बल्कि वो सेरी की पूरी बात सुनता है और उसकी वापस घर जाने में मदद करने की कोशिश करता है। पर इसी कोशिश के दौरान उन्हें एक दूसरे से प्यार हो जाता है और उनकी इस लव स्टोरी की वजह से नॉर्थ कोरियन आर्मी और साउथ कोरियन आर्मी उनके साथ क्या क्या करती है, ये काफी रोमांचक ट्विस्ट के साथ हमें स्क्रीन पर प्रेजेंट किया गया है। इस ड्रामा में टोटल सिक्सटीन एपिसोड है, जिनकी लेंथ एटी से नाइनटी मिनट की होने वाली है, जिन्हें आप netflix और हमारे telegram channel पर आराम से एंजॉय कर सकते हैं। जो हमारा अगला korean drama आता है उसका नाम है द मास्टर सन। इससे 2013 में इसकी गया था, उसे आई पर eight point six out of ten rating मिली है। ये एक हॉरर कॉमेडी रोमांस ड्रामा है, जहाँ कहानी दिखाई जाती है जोंग वॉन की, जो बड़ी कंपनी का सीईओ होता है और अपने पास के खतरनाक हादसे की वजह से लालची और मतलबी इंसान बन जाता है। पर फिर एक दिन उसकी लाइफ में एंट्री होती है गोंग शिल की, जिसके पास भूतों को देखने की पावर्स होती है, जिस पर पहले तो जोंग वॉन को यकीन नहीं होता है, पर बाद में उसे गोंग शिल पर यकीन हो जाता है। गोंग शिल की ये अनोखी पावर जोंग वॉन के काफी काम आती है उसके बिजनेस में, जिसकी वजह से वो उसे अपना एम्प्लॉय बना देता है और बाद में उन दोनों को एक दूसरे से प्यार हो जाता है। पर जोंग वॉन का पास उसे फिर से गोंग शिल के जरिए एक अनोखी भूतों की प्रॉब्लम में डाल देता है, जिसकी वजह से ये कहानी हर एक एपिसोड के साथ एक अनोखा मोड़ लेती रहती है, जिसे देखते वक्त आपको काफी मजा आने वाला है। इस ड्रामा में टोटल ट्वेंटी फोर एपिसोड है, जिनकी लेंथ फोर्टी टू मिनट की होने वाली है, जिन्हें आप हमारे telegram channel में आराम से एंजॉय कर सकते हैं। जो हमारा अगला korean drama आता है उसका नाम है किल मी हील मी। इससे 2015 में इसकी गया था, उसे आई पर eight point four out of ten rating मिली है। mx player पर अवेलेबल ये korean drama हमें अच्छे से बता देता है कि क्वालिटी कोरियन कंटेंट असल में कैसा होता है। इस ड्रामा में आपको कहानी देखने को मिलती है डो ह्यून की, जो कि एक बड़ी बिजनेस फैमिली से बिलोंग करता है और उसके बचपन में हुए खतरनाक हादसे की वजह से वो ट्रॉमेटाइज हो जाता है और अपने अंदर सात अलग अलग पर्सनैलिटी को बना देता है, जिसे साइकोलॉजी में मल्टीपल पर्सनैलिटी डिसऑर्डर कहते हैं। उसकी लाइफ का कंट्रोल उन पर्सनैलिटीज के पास धीरे धीरे जा रहा होता है, इसलिए वो अपने आप को ठीक करना चाहता है, जिसमें उसकी मदद करती है साइकेट्रिक डॉक्टर ओरिजिन, जो कि मिस्टीरियसली डो ह्यून के पास से कहीं ना कहीं जुड़ी होती है और उसे डो ह्यून की सेवन अलग अलग पर्सनैलिटी को ठीक करने के लिए किन किन मुसीबतों से गुजरना पड़ता है, ये आपको इस ड्रामा में कॉमेडी के साथ दिखाया गया है। और साथ में डो ह्यून और ओरिजिन की लव स्टोरी ने तो इस ड्रामा को मस्ट वॉचेबल बना दिया है। इस ड्रामा में टोटल ट्वेंटी एपिसोड है और हर एक एपिसोड सेवेंटी मिनट के होने वाले हैं, जिन्हें आप mx player में आराम से एंजॉय कर सकते हैं। दोस्तों most popular korean dramas की लिस्ट अभी भी बाकी है, जो आपको हैरत में डालने के लिए काफी है। और अगर आपको इस वीडियो का पार्ट थ्री चाहिए तो comment सेक्शन पर पार्ट थ्री लिखना ना भूलें। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसे लाइक भी जरूर करें और ऐसी अमेजिंग वीडियोस को हर हफ्ते देखने के लिए नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को भी जरूर दबाएं और हमेशा की तरह अपना फेवरेट korean drama comment करके हमें जरूर बताएं।